मैं एक MBA travel and tourism की स्टूडेंट रह चुकी हूँ।
चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियोस के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Katoch Tubes Hindi चैनल में। मेरा नाम है विशा और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगी MBA in travel and tourism के बारे में। यस, तो वो सभी स्टूडेंट्स जो MBA कोर्स करना चाहते हैं travel and tourism में, तो उनके लिए मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ इस वीडियो में। बट इन केस अगर आपने टाइप ऑफ tourism और टाइप ऑफ टूरिस्ट इस सब वीडियोस को मिस किया है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप MBA in travel and tourism के बारे में और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके कटोच ट्यूब वेबसाइट का लिंक ओपन करके इस आर्टिकल को डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूंगी, जैसे कि MBA in travel and tourism क्या होता है, उसमें एडमिशन लेने के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, आप कौन से कौन से कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, क्या-क्या टेस्ट देने पड़ते हैं एडमिशन के लिए, और भी बहुत कुछ, जैसे कि क्या सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं और क्या प्रोग्राम्स रहेंगे। इस तरह की बहुत सारे पॉइंट्स जो हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो ये होगा कि MBA in travel and tourism क्या होता है। तो MBA का मतलब होता है मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। कोई भी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट जिसने कोई भी यूजी का कोर्स किया हुआ है, ग्रेजुएट है बीए में, बीबीए में या फिर travel and tourism में ही, बीटीए में ही उसने कोई कोर्स किया है, और वो स्टूडेंट्स जो हैं travel and tourism में अपना करियर बनाना चाहते हैं और एक अच्छे कोर्स की तलाश में हैं, तो MBA एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए। MBA in travel and tourism course में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो आप travel and tourism सेक्टर में और हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट मैं डिस्कस करूंगी वो ये रहेगा कि क्या है मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किसी भी MBA travel and tourism course में एडमिशन लेने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों के साथ ये बताना चाहूँगी कि जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा वो कॉलेज टू कॉलेज वेरी करेगा। अगर आप मान लीजिए किसी एबीसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो हो सकता है वहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिफरेंट हो और किसी एक्स वाई जेड कॉलेज में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होगा वो थोड़ा डिफरेंट रहेगा। बट एक मैं आपको यहाँ पे एक बेसिक सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दूंगी, जो कि ये रहता है कि स्टूडेंट जो है वो ट्वेल्थ पास होने चाहिए, उन्होंने जो है अपना यूजी कोर्स को कंप्लीट किया होना चाहिए, और ज़्यादातर कॉलेजेस जो हैं जो MBA कोर्स ऑफर करते हैं उनकी एक ये भी डिमांड होती है कि 50% जो है मिनिमम आपका जो है अंडर ग्रेजुएट के जो आपकी डिग्री है उसमें आया होना चाहिए, तभी आप एक तरह से एलिजिबल माने जाएंगे।
उसके अलावा मान लीजिए कॉलेजेस का अपना भी कोई क्राइटेरिया हो सकता है, जैसे कि मान लीजिए आपके कोई भी अंडर ग्रेजुएट जो भी डिग्री है उसमें आपका कितना स्कोर आया है, उसके बेसिस पे जो स्टूडेंट्स उस कॉलेज में अप्लाई करेंगे उनकी एक मेरिट लिस्ट क्रिएट की जाएगी और हो सकता है कि वो आपका एक अलग से और राउंड भी लें जी डी पी आई का, यानी कि ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू का, जो कि एक बहुत ही कॉमन राउंड होता है most of the MBA courses में एडमिशन लेने के लिए। तो वही मैं यहाँ पे आपको बताना चाह रही थी कि कॉलेज टू कॉलेज जो है वो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वेरी करेगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी वो ये होगा कि ऐसे कौन से एग्ज़ाम्स हैं जिन्हें देकर आप MBA travel and tourism course में एडमिशन ले सकते हैं। तो अगेन ये भी कॉलेज टू कॉलेज वेरी कर सकता है। जैसे कि मैं एक MBA travel and tourism की स्टूडेंट रह चुकी हूँ और मैंने जब एडमिशन लिया था तो मैंने एडमिशन जो था वो central university of Himachal Pradesh में लिया था और इस यूनिवर्सिटी का अपना ही एक टेस्ट होता है जिसमें कोई भी ऑल ओवर इंडिया से स्टूडेंट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप इस कॉलेज में भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इस कॉलेज की वेबसाइट जाके देख सकते हैं और वहाँ पे भी एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो है कुछ नेशनल लेवल एग्ज़ाम्स हो गए जैसे कैट, मैट, जैट, जी मैट, इस तरह के बहुत सारे MBA के एग्ज़ाम्स हैं जिनमें आप अप्लाई करके उन एग्ज़ाम्स को क्लियर करके MBA travel and tourism में एडमिशन ले सकते हैं। कंडीशन ये रहेगी कि जिन कॉलेजेस में आप अप्लाई कर रहे हैं और जो colleges in national level exams का स्कोर एक्सेप्ट कर रहे हैं वो इस कोर्स को ऑफ़र भी करते हों। जैसे कि हिमाचल प्रदेश में एक आईआईएम है, आईआईएम सिरमौर, वो जो है हमें MBA in travel and tourism offer करता है। तो अगर आप आईआईएम सिरमौर में MBA travel and tourism admission लेना चाहते हैं तो आपको कैट का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर करना पड़ेगा और आईआईएम सिरमौर के एडमिशन प्रोसेस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। उसी तरह से बहुत सारे और भी ऐसे कॉलेजेस होंगे जिनका अपना ही टेस्ट होता है, अपना ही क्राइटेरिया होता है और वो अपने बेसिस पे ही आपको एडमिशन ऑफ़र करते हैं। उसके अलावा भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनका अपना ही कोई एडमिशन लेने का क्राइटेरिया हो सकता है, जैसे कि हमारा एक हो गया लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, उसमें एडमिशन का अपना क्राइटेरिया होगा। एमिटी बिजनेस स्कूल में एडमिशन लेने के लिए आपका अपना उनका अलग क्राइटेरिया होगा। और वैसे ही बहुत सारे आपके अच्छे अच्छे प्राइवेट Colleges हैं जिनका अपना क्राइटेरिया रहेगा आपको एडमिशन ऑफ़र करने के लिए। तो वो सब चेक करने के लिए आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जा सकते हैं, वहाँ पे आप उनके हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं या आप डायरेक्टली कॉलेज को भी विज़िट करके वहाँ के क्वेरी डिपार्टमेंट में जाके अपनी क्वेरी जो है वो रेज कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे वो ये होगा कि ऐसे कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो हमें पढ़ने होंगे अगर हम MBA travel and tourism course में एडमिशन लेते हैं। ऑलमोस्ट सारे ही आपको मैनेजमेंट स्किल सिखाने वाले सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे जिससे आपके मैनेजमेंट स्किल्स एनहांस होंगे उसके अलावा बहुत सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट्स भी होंगे जिन्हें आप ले सकते हैं सो दैट आप अपने करियर लाइन को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई कर सकें। कुछ travel and tourism related subjects जो आपको पढ़ने होंगे वो इस तरह से रहेंगे, जैसे कि ज्योग्राफी एंड इंटरनेशनल tourism. तो यहाँ पे ज्योग्राफी से हमारा मतलब है कि आप tourism पॉइंट ऑफ व्यू से ज्योग्राफिकल एरियाज़ को एक्सप्लोर करेंगे कि ऐसी कौन सी कौन सी जगह हैं घूमने के लिए, वहाँ की आइटनरी किस तरह से प्लान की जाती हैं, क्या टूरिस्ट स्पॉट्स होते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आप travel and tourism से रिलेटेड अपने उन कोर्सेज़ में पढ़ेंगे। उसके अलावा आपको मान लीजिए ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के बारे में भी पढ़ाया जाएगा, आपको थोड़ा फाइनेंस, अकाउंट्स, हर एक डिपार्टमेंट के बारे में थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन जो है एक MBA के स्टूडेंट को दी जाती है। तो ये तो थी information MBA travel and tourism course के बारे में। अगर आप यही सब डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके katoch tubes वेबसाइट का लिंक ओपन करके इस आर्टिकल को डिटेल में पढ़ सकते हैं। और अगर फिर भी आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं या कोई भी क्वेरीज हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए please remember to subscribe to my channel and do like and share my videos. Thank you.